Morning dear student, welcome back to our next business study class. So in previous video we have discussed about uh, merits of cooperative society. Today we will discuss about drawback of cooperative society. अब देखिए ड्रॉबैक आएगा तो भी यही आपको लिखना है, लिमिटेशन आएँगे तो भी यही लिखना है आपको, डीमेरिट्स आएँगे तो भी यही आंसर आपको लिखना है। ड्रॉबैक का यानी कि तीनों की एक ही मीनिंग है, ड्रॉबैक, लिमिटेशन एंड डीमेरिट। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं इसके ड्रॉबैक। तो एक बार हम रिवाइज कर लें कि हमने इसके मेरिट्स क्या पढ़े थे। हमने इसके मेरिट पढ़े थे इजी फॉर्मेशन, ये इजी तरीके से इसका फॉर्मेशन हो जाता है, इसका निर्माण करते हैं हम, चालू कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मेंबर ही होते हैं, वो सभी मिलकर ही इसको चलाते हैं, तो हम हमको इसका निर्माण करना बहुत इजी होता है। अब ओपन मेंबरशिप, इसमें ओपन मेंबरशिप होती है कि कोई भी सभी सदस्यों का समान इसमें हित होता है और सभी व्यक्ति को खुली छूट रहती है कि जब आए आ सकते हैं और जब इसको छोड़ना चाहें छोड़ भी सकते हैं, और जितने व्यक्ति मिलते बचते हैं वो चलाते हैं। और लिमिटेड लाइबिलिटीज़, इनकी लाइबिलिटीज़ लिमिटेड रहती है, अनलिमिटेड नहीं रहती कि अपने पर्सनल कैपिटल से या कैश से आपको उनको किसी लेनदार को पैसा चुकाना पड़े। अब क्या है, लो ऑपरेटिंग कॉस्ट, इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बिल्कुल लो रहती है। अब इकोनॉमिक इन मैनेजमेंट, इनका मैनेजमेंट जो रहता है बहुत कम खर्च में होता है, क्योंकि इन्हीं को चलाना पड़ता है, पैसा पूरे सदस्यों को ही देना पड़ता है, इसलिए बहुत इकोनॉमिक तरीके से ये खर्च करते हैं। ठीक है, अब आज हम पढ़ते हैं इसके ड्रॉबैक। तो ड्रॉबैक क्या है, फर्स्ट नंबर पे है लिमिटेड फंड। ये कोऑपरेटिव सोसाइटी रहती है, इसमें जो जितने भी मेंबर रहते हैं उनका क्या होता है, शेयर करते हैं सब स्मॉल स्मॉल अमाउंट, है ना, और वही अमाउंट से वही कैपिटल को इकट्ठी होती है और उसी से हम कोऑपरेटिव सोसाइटी को चलाते हैं। और फिर जब स्वयं उनके जो मेंबर क्या करते हैं, खुद एडिशनल कैपिटल का क्या करते हैं और एडिशनल कैपिटल नहीं दे पाते उसमें, है ना, क्योंकि छोटा छोटा स्मॉल स्मॉल अमाउंट उन लोग देते हैं जितने भी मेंबर रहते हैं, और उससे ये सोसाइटी चलती है। और क्या होता है फिर, अब ज़रूरत पड़ती है तो फिर सदस्य क्या करते हैं, खुद भी एडिशनल राशि का अमाउंट उनको नहीं दे पाते। तो क्या होता है, इसलिए क्या होता है, गवर्नमेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी में जो फंड रहता है वो लिमिटेड रहता है, है ना। ठीक है, I hope आपको क्लियर है। सेकंड नंबर पर लैक ऑफ मैनेजमेंट एबिलिटी। इसमें मैनेजमेंट में जो एबिलिटी होती है काम करने की, है ना, जो मैनेजमेंट का जो टैलेंट क्या है उसका भी कमी रहती है, अभाव रहता है। क्यों? क्योंकि जितने भी साधन रहते हैं, जो सामान रहते हैं, वो सीमित रहते हैं और उसमें कोई टैलेंट या अनुभवी प्रबंधक रहता है या मैनेज मैनेजर की नियुक्ति हम नहीं कर पाते, अपॉइंट उसको नहीं करवाते, हम ही चलाते हैं तो मैनेजर की नियुक्ति कहाँ से करेंगे, हम ही तो पैसा देते हैं। तो वो नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके, उनको क्या देना पड़ेगी, सैलरी देना पड़ेगी, वो ज़्यादा मांगेंगे। और जो मेंबर रहेंगे ये सोचते हैं कि हम ही तो स्वामी हैं, हम ही को पैसा देना है और हम खुद ही ऑर्डर चलाएँ और निर्देश देंगे, और हम क्यों माने, हम खुद पैसा दे रहे तो हम दूसरों का ऑर्डर क्यों मानेंगे, है ना, हम ही चलाएँगे सब सोसाइटी को। तो वो अपॉइंट नहीं करते मैनेजर को, जिससे कि उनकी मैनेजमेंट एबिलिटी कम रहती। अब लैक ऑफ सर्विस मोटिव, इसमें क्या रहता है कि बहुत सी जो वस्तुतः क्या होता है, जो गवर्नमेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी रहती है उसकी स्थापना तो किस क्या पर उसका मोटो रहता है कि सर्विस मोटिव, सेवा भावना, किंतु जो मेंबर रहते हैं क्या करते हैं, सर्विस की बजाय सेवा भाव के गवर्नमेंट जो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या करती है, वह लोगों का शोषण करती है और वो व्यक्तिगत रूप से और भाई भतीजावाद ये सब पक्षपात करते हैं, इसलिए उनकी सेवा की उनमें भावना नहीं रहती। ठीक है, अब अगला देखिए लिटरेसी ऑफ मेंबर। लिटरेसी कैसे, जो मेंबर रहते हैं वो सदस्य ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते। ठीक है, उनमें क्या होता है, गवर्नमेंट उसमें ये सबसे बड़ी बाधा है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति उसका सदस्य बन सकता है, तो वो जो जा, लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं रहते और तो कामों में क्या नहीं इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं। फाइनेंशियल ज़रूर वो पैसा दे देते हैं, परंतु वो काम में रुचि नहीं लेते हैं। अगला है एक्सटेंसिव गवर्नमेंट कंट्रोल। इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट का जितने भी ये कोऑपरेटिव सोसाइटी रहती है वो बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट का इसमें हस्तक्षेप नियंत्रण रहता है, कंट्रोल। और इसमें गवर्नमेंट समय समय पर यानी इसमें कंट्रोल करी रहती है। और इसमें क्या हो जाती है, इंटरप्राइज तो कम हो जाती है, गवर्नमेंट का हस्तक्षेप ज़्यादा हो जाता है और गवर्नमेंट की जो इंस्टीट्यूशन भी बन जाते हैं और सदस्य फिर उदास हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल इसमें हो जाता है। ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप इतना ही रिवाइज करिए और नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स भी बना लीजिए और नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए।